हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज जो है हमारे घर में पैसे कैसे बचाने हैं उसी के लिए एक वीडियो लाई हूँ। घर में कई चीज़ें ऐसी होती हैं जो वेस्ट पड़ी होती हैं, जैसे कि देखिए सीज़न में हम गेहूँ भराते हैं, चावल या फिर आटे की बोरियाँ लाते हैं, तो उसे हमें मैंने ये वॉश करके रखी है। जो मैंने गेहूँ लिए थे उसकी जो बोरे हैं उसी का ही वीडियो बता रही हूँ। यहाँ पे मैं एक आपको थंबनेल भी दिखाऊंगी कि किस तरह से मैंने गेहूँ रखती हूँ पूरे साल भर संभाल के। तो इसे अच्छे से वॉश करके रखे हुए थे, बस मैंने चारों तरफ से इसे खोल दिए हैं। एक तरफ से तो खुला होता है, तीन तरफ से खोल दिए हैं। खोलने के बाद इसे अच्छे से सिलाई भी कर दी है और मैं दो तरीके से यूज़ करने वाली हूँ। एक तो है कि जो हमारे घर में जूते रखने के लिए स्टैंड है वहाँ का पर्दा बनाया है, जो कर्टन बनाते हैं ना वही। और दूसरा है हमारे घर पे जब बारिश आती है तो बाहर से जो पानी गिरता है उस पानी को आने से रोकने के लिए जो कर्टन बनाते हैं वही मैंने बनाया है। इसे आप हाथ से भी सिलाई कर सकते हो। अगर आपको हाथ सिलाई नहीं आती है तो फिर आप चार जैसे सारी तरफ से जो ग्लू होता है उस उससे चिपका भी सकते हो और मशीन से भी सिलाई कर सकते हो। मैंने यहाँ पे हाथ से सिलाई ली है और हाथ से सिलाई करने के बाद चारों ओर से मैंने नाप भी ले लिया था। जो आपके घर में कोई बालकनी एरिया है या फिर विंडो है उसका नाप आपको लेना है और उसी तरह से करना है। तो देखिए एक तो मेरा जो चप्पल स्टैंड है वहाँ का कर्टन रेडी हो गया है और इस तरह से मैंने रस्सी से बांध लिया है। और यहाँ पे जो भी सारे जो एक्स्ट्रा जूते होते हैं जैसे कि हैवी में होते हैं वो मैं डिब्बे में वगैरह में रखती हूँ और इस तरह से यहाँ पे सारे आ जाते हैं। और बारिश आएगा तो बारिश का पानी भी नहीं जाएगा और जो भी पानी जाएगा ये कर्टन के ऊपर जाएगा। तो बस यहाँ से मैंने इसे पैक कर दिया है और नीचे की तरफ इस तरह से डोरी लगा के इसे फिट कर लिया है। तो अगर आप भी आपके बालकनी एरिया में जूते वगैरह रखते हो तो ऐसे उसे कवर करके रखिए। और फिर मैंने जो दूसरा वाला बनाया है उसको भी मैंने ऐसे ही किया है, पर वो रात का सीन था इसीलिए मैं आपके साथ अच्छे से दिन में दिखा नहीं पाई। तो जो रात का वक्त था तब मैंने ये लगाया हुआ था, बारिश आ रही थी तो बारिश का जो पानी था वो घर में ना आए इसीलिए। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से लगा दिया है। तो जो भी पानी होगा ये बाहर की साइड जाएगा, जो अंदर का हिस्सा है वहाँ पे नहीं आएगा। तो देखिए ये देख सकते हो आप, यहाँ पानी सारा बाहर जा रहा है और जो बारिश का पानी अंदर नहीं आएगा। तो यहाँ पे क्या है, हमारा झूला रहता है तो झूला भी बिगड़ेगा नहीं। और यहाँ पे हम सोना चाहे तो भी यहाँ पलंग या खाट लगा के सो सकते हैं। तो चलिए बस इसी तरह से छोटी-छोटी चीज़ों से हम हमारे घर में पैसे बचा के कैसे यूज़ कर सकते हैं वही है। तो चलिए आगे दिखाती हूँ।
इस तरह से हमारे पास बहुत सारे कपड़े होते हैं। ये तो मैंने मेरे लल्ला के कपड़े दिखाए हैं, मेरे माधव के जितने भी कपड़े हैं उसमें कई जगह सिलाई निकल गई है, तो कई जगह धागे निकल आए हैं और कई जगह इस तरह से खुल गए हैं। तो बस वही छोटा मोटा काम है, वही मैं आज करने वाली हूँ और सोचा कि आपके साथ शेयर कर लूँ। ये सारे कपड़े हैं, उसको आप खोल के भी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए, ये टूट गया है तो मैं उसका एक टीवी जैसा बनाने वाली हूँ। तो ये सारे कपड़े हैं, मैं इसे खोल के रखूँगी और बाद में आपके साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल तो मैं आपको ये देखिए, एक टुकड़ा पड़ा हुआ है, उसका क्या बना रही हूँ वही दिखा रही हूँ। तो ये जो टुकड़ा है वो बहुत ही अच्छी एम्ब्रॉयडरी में है और एक छोटा सा ही टुकड़ा है। तो बस इसको मैं चारों ओर से, तीन ओर से सिलाई कर दूंगी और एक थोड़ा सी जो जगह है वो छोड़ दूंगी और उसमें से मैं जो भी मेरे पास कॉटन है वही फिल करने वाली हूँ। देखिए, इसके अंदर कॉटन अच्छे से फिल कर दिया है और फिल करने के बाद देखते हैं इसमें किस तरह से सिलाई करनी है। तो जो पहले तो मैंने कॉटन फिल किया था उस हिस्से को सिल लूँगी, तो क्या है कि वहाँ से बाहर ना निकले। ये मैंने मशीन से सिलाई ली है और बीच में बीच में आपको धागे से करना है, गिठान लगानी है तो भी लगा सकते हो, पर मैंने सिलाई ले ली है। तो देखिए, ये माधव के लिए एक सोने के लिए गादी हो गई। जब भी माधव को सोना होगा तो मैं यही गादी में उसे सुलाऊंगी। और देखिए, ये मेरे पास एक बेबी टॉवेल था तो वो अच्छा था, तो मैंने उसे फ्रिज के ऊपर ढकने के लिए यूज़ किया और उसके ऊपर का जो हिस्सा है उसे मैं फिल कर दूंगी। इसे भी कॉटन से ही फिल करना है। तो तीनों तरफ से जो सिलाई लेनी थी वो ले ली है और एक तरफ से थोड़ा सा जगह छोड़ के वहाँ से मैंने कॉटन फिल कर दिया है। ये भी देखिए, एक छोटा सा एक टुकड़ा ही है और इसमें से हम लला के लिए ओढ़ने की एक रजाई बनाने वाले हैं। और ये देखिए, फिल होने के बाद बीच-बीच में मैंने मोती लगा लिए हैं, जिससे वो थोड़ा डेकोरेटिव हो जाए। और मोती इस तरह से लगा के फिर उससे टाक दिए हैं और जो इसकी बॉर्डर लाइन है वहाँ पे भी थोड़े-थोड़े मोती लगाए हैं। पर मोती लगाते वक्त मेरे पास थोड़े कम हो गए, तो उसी वजह से मैंने दूसरी जगह है जो मेरे पास एक्स्ट्रा लेस पड़ी हुई थी, तो वो लेस से मैंने इसे डेकोर कर दिया है। आपको भी लगे कि आपके पास ऐसी कोई डेकोर लेस पड़ी है तो उससे भी आप लगा सकते हो। देखिए, डेकोर होने के बाद ये कुछ इस तरह से लग रहा है। अब आपको मैं दिखाती हूँ कि ये माधव के जगह में कैसे यूज़ करने वाली हूँ। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, आप वीडियो में भी देख सकते हो और रियल में भी बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो बस ये देखिए, माधव को उड़ाने की एक रजाई बन गई है। अभी विंटर आएगा तो ये मुझे बहुत ही हेल्प होगी इससे। तो अभी मैंने ये देखिए इस तरह से एक जो बेड होता है वो मैंने लला के लिए लिया है, माधव के लिए बेड लिया है और एक तिजोरी भी ली है अलमीरा। तो उसमें तो मैं क्या रखती हूँ, देखती हूँ, आपको, आपका किसी का कमेंट आएगा तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और ये देखिए, मैंने यहाँ पे गद्दा बिछा दिया है और यहाँ पे मैं माधव को सुलाऊँगी। ये मैंने बगैर नाप के लिया था, फिर भी अच्छे से फिट आ गया है। अब यहाँ पे मैं उसका गद्दा रखूँगी और उसे सुलाने के बाद रजाई उड़ा दूँगी। रजाई उड़ने से वो पूरा मेरा जो बना हुआ है वो अच्छे से हो गया और बहुत ही अच्छा लगता है जब अपने हाथों से कुछ ऐसा बनाते हैं और किसी अपने को इस तरह से देते हैं। तो देखिए मैंने माधव को इस तरह से लगा दिया। अब मैं उसे सुला के फिर यहाँ पे लगा देती हूँ। देखिए कितना प्यारा लग रहा है और माधव को ठंड भी नहीं लगेगी और उसके काम में भी आ गया। तो आपके पास भी अच्छी छोटी छोटी कतरनी पड़ी है जो कुछ काम नहीं आ रही तो इस तरह से आप यूज़ कीजिए। इसके अलावा भी बहुत सारे आइडियाज़ हैं जो आप काम कर सकते हो। आप मेरे पुराने जो भी वीडियो है उसमें जाके देख सकते हो। वीडियो कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए खुद का ख्याल रखिए और खुश रहिए।